नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। लाभ या हानि, profit and loss का बारहवां लेक्चर हम आज आपको दिखाने जा रहे हैं। तो इससे पहले हमने बहुत सारे लेक्चर देख लिए और सारे अपडेटेड कंटेंट वाले भी देख लिए कि कुछ भी पार्ट आपका मिसिंग नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आप केवल और केवल इतनी क्लासेस कर जाते हैं तो ये मोर देन सफिशिएंट है। तो आज की क्लास में भी हम ये देखेंगे profit and loss पे क्वेश्चन और कहाँ कहाँ किस किस तरीके से घूम सकता है। आइए स्टार्ट करते हैं क्लास पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपके सामने ही है। किसी वस्तु का विक्रय मूल्य 1875 से 1500 कर दिया गया है, यानी 375 रुपये कम कर दिया गया, तो हानि बढ़ गई 10%। तो इसका मतलब हो गया 10% किसके बराबर हो गया, 375 के बराबर हो गया। तो 20% का फायदा कमाने के लिए कितने में बेचा जाएगा, यानी 120% की आपको वैल्यू निकालनी है, यानी 12 गुना करना है इसका, ठीक है। तो 12 गुना करना है तो इसका मतलब ये बात हो गई कि भाई आंसर जो है, एक तो पहली बात 9 का मल्टीपल आना चाहिए, दो ऑप्शन कट गए। 12 गुना करना है तो ये भी कट गया, सी ऑप्शन आपका आंसर हो गया। तो 4500 आपका आंसर आ जाएगा, नहीं तो आप 3.75 से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, बात एक ही है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने ये, ए किसी वस्तु को बी को बेचता है 50% फायदे पर, बी सी को, सी डी को, डी ई को और ई फाइनली एफ को, और इतना नुकसान होता है, ठीक है। जहाँ इतनी सारी चीज़ें इन्वॉल्व हों तो हम कोशिश करते हैं इस क्वेश्चन को एक ही स्टेप में करने की। ए ने बी को बेचा 50% प्रॉफिट पर, यानी दो की चीज़ तीन में। बी ने सी को बेचा सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत हानि पर, ठीक है, सोलह दो बटे तीन यानी एक बटा छः, छः की चीज़ पाँच में। इसी तरीके से मैं आगे जाता हूँ, बीस परसेंट का फ़ायदा यानी पाँच से छः। इसी तरीके से आप आगे जाते हैं, डी ई को नौ से आठ में और ई बेचता है एफ को इतने हानि पर तीन से दो में, ठीक है। अब आप सॉल्व कर लेते हैं कि भाई दो से दो कट गया, छः से छः कट गया, पाँच से पाँच कट गया, तीन से तीन कट गया, नौ से आठ आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब है कि नौ से आपका आठ आ गया। अब हम कहते हैं कि भाई ए को ये चीज़ नौ की पड़ रही थी, एफ को ये चीज़ आठ की पड़ेगी, ठीक है, और एफ को चार सौ अस्सी रुपये की पड़ी है, साठ गुना यानी 540 हो गया, ठीक है। 540 की ये ए को पड़ी है। Cost price of article to B, B ने कितने फायदे पर बेची थी, ए ने कितने फायदे पर बेची थी, 50%। यानी आप ये बोल सकते हैं कि भाई अगर दो यूनिट की वैल्यू 540 है, ठीक है, तीन यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 810 हो जाएगी। ये आपका आंसर आ जाएगा। यानी 270 गुना कर देंगे हम, 270 गुना करेंगे 810 आपका आंसर हो गया। ए ने कितने में बेचा, फिर बी ने, सी ने, डी ने, ई ने, इस तरीके से फाइनली अगर आप रेशियो निकालते हैं, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा। ये कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए ये ए का सेलिंग प्राइस आ गया, ए का सेलिंग प्राइस यानी बी का कॉस्ट प्राइस, बी का कॉस्ट प्राइस है, इस पे ये लगाया, सी का कॉस्ट प्राइस आ गया। इस तरीके से फाइनली आप देखेंगे लास्ट तक जाके एक ए बचेगा, एक एफ बचेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। एक दूध वाले के पास बराबर आकार के दूध के 12 बर्तन हैं। यदि वह दूध पंद्रह रुपये प्रति लीटर पर बेचता है तो उसे एक सौ अस्सी रुपये का नुकसान होगा। यदि वह अट्ठारह रुपये प्रति लीटर बेचता है तो नब्बे रुपये का फायदा होगा। ठीक है, अब देखिए दूध की जो क्वांटिटी है वो फिक्स है। ठीक है, दूध की जो क्वांटिटी आपकी वो फिक्स है। अब आप देखते हैं क्वांटिटी अगर फिक्स है तो 18 माइनस पंद्रह प्राइस इंटू क्वांटिटी अगर आप करते हैं, प्राइस इंटू क्वांटिटी अगर आप करते हैं तो फाइनली आपका अंतर आ जाता है, कितने का अंतर आएगा पैसों में। तो पैसों में अगर आप अंतर देखें एक सौ अस्सी रुपये का नुकसान और नब्बे रुपये का फ़ायदा दो सौ सत्तर आ गया। तो हम बोलेंगे क्यू की वैल्यू कितनी आ गई, नब्बे लीटर। तो सबसे पहली चीज़ तो आपको यही पता लग गई कि क्वांटिटी जो होगी वो आपकी नब्बे लीटर हो जाएगी। ठीक है, अब नब्बे लीटर क्वांटिटी है और बारह बर्तन है, तो प्रत्येक बर्तन में कितना होगा, साढ़े सात लीटर। ये आपका आंसर हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा। इसे समझ लेते हैं किस तरीके से। देखिए अट्ठारह के हिसाब से जब आपने बेचा, जब आपके पास कुछ पैसे आए, ठीक है, अट्ठारह इंटू क्यू वो पैसे थे, पंद्रह इंटू क्यू दूसरे वाले पैसे थे, उन दोनों पैसों में जो अंतर है वो आपका दो सौ सत्तर रुपये का है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये आपके सामने, एक बार डाटा चेक कर लेते हैं, आइए देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले वो बोल रहा है दो वस्तुओं को इतने फायदे पर बेचा जाता है। इस टाइप का क्वेश्चन आप पहली बार नहीं कर रहे, पहले भी बहुत क्वेश्चन कर चुके हैं, पर इसके अंदर परसेंटेज थोड़ी सी अलग है। 83 वन बाई थ्री परसेंट का प्रॉफिट यानी ग्यारह बटे छः, पाँच बटे छः होता है, ठीक है, पाँच जोड़ देंगे छः के अंदर ग्यारह बटे छः हो जाएगा। तो पहले का आप देखते हैं, अगर ये कॉस्ट प्राइस हो गया, ये सेलिंग प्राइस हो गया, दूसरे को इतने नुकसान पर, अगर दूसरे की बात करें साढ़े चौबीस प्रतिशत की हानि, ठीक है, साढ़े चौबीस प्रतिशत की अगर हानि आप देखते हैं तो आप देखते हैं कि भाई सौ पे साढ़े चौबीस, दो सौ पे उनचास, तो दो सौ पे एक सौ इक्यावन हो गया, ये आ गया, ठीक है। अब उसने एक चीज़ बोली आपसे कि भाई जो सेलिंग प्राइस है वो सेम है, यानी इसका मतलब ये सेम करना पड़ेगा आपको। अगर इसे मैं एक सौ इक्यावन से गुणा करता हूँ और इसे मैं ग्यारह से गुणा करता हूँ तो सेलिंग प्राइस आपका सेम हो जाएगा, ठीक है। अब आप देखते हैं सेलिंग प्राइस सेम हो गया और दोनों को इतने में बेचा गया, एक पे इतना फ़ायदा, एक पे इतना फ़ायदा, और ओवरऑल प्रॉफिट और लॉस परसेंट आपको बताना है कितना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं टोटल सीपी निकालता हूँ, ग्यारह दूनी बाईस हो गया, ठीक है, एक सौ इक्यावन इंटू छः, पंद्रह छः नब्बे यानी नौ सौ छः, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये आपका सीपी आ गया, टोटल सीपी, तो ये आ गया आपका इकतीस सौ छः। अगर बात करी जाए प्रॉफिट या लॉस की, तो आप देखते हैं कि यहाँ पर लॉस हो रहा है, लॉस कितने का हो रहा है, उनचास का, ठीक है। तो फोर्टी नाइन इंटू इलेवन का लॉस हो गया, और यहाँ क्या हुआ, यहाँ फाइव इंटू वन फिफ्टी वन का फ़ायदा हो गया, तो पंद्रह पंजे पिचहत्तर, सात सौ पचपन का यहाँ फ़ायदा हुआ है। इसको अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं, ग्यारह चौक चवालीस, चार सौ चालीस और निन्यानवे, फाइव थर्टी नाइन का लॉस हुआ है। अगर इसे आप सॉल्व करते हैं, ये सोलह आ गया, दो सौ सोलह हो गया, ठीक है, दो सौ सोलह का फ़ायदा हो गया, लगभग सात परसेंट का काटते हैं तो लगभग आएगा, ठीक है, क्योंकि अप्रॉक्सीमेट है। तो सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा, सात परसेंट आपका आंसर हो गया। मेन बात है कैलकुलेटिव है क्वेश्चन, पहले आपको परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, फिर सेलिंग प्राइस सेम करना है और फिर कैलकुलेशन करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये, सेलिंग प्राइस को बीस परसेंट बढ़ाया गया, मार्क प्राइस को इतना बढ़ाया गया, तो प्रॉफिट डबल हो गया। इस टाइप का क्वेश्चन हमने पहले भी बहुत बार किया है कि भाई मार्क प्राइस इतना बढ़ाते हैं, सेलिंग प्राइस इतना बढ़ाते हैं, प्रॉफिट डबल हो जाता है। अब काफ़ी सारे तरीके हैं इसी क्वेश्चन को करने के, आप इस क्वेश्चन को ऑप्शन से भी कर सकते हैं, आप वैसे भी कर सकते हैं। अब आप ध्यान से देखिए, मार्क प्राइस जो है 825 है, जो कि कॉस्ट प्राइस से साढ़े सैंतीस प्रतिशत अधिक है। साढ़े सैंतीस प्रतिशत अधिक का मतलब हो गया कि अगर वो आठ है तो ये ग्यारह है। ग्यारह की वैल्यू अगर आप देखते हैं ये है, तो आठ की वैल्यू कितनी होगी, ग्यारह सत्ते सतहत्तर पंजे पिचहत्तर इंटू आठ, जो कि छः सौ हो गया। तो सीपी आ गया आपका छः सौ रुपये, पहली बात तो ठीक है। अब आप क्या देखते हैं, सेलिंग प्राइस को बढ़ाया गया, सेलिंग प्राइस को बीस परसेंट बढ़ाया गया, फाइव एक्स से सिक्स एक्स कर दिया गया, तो प्रॉफिट डबल हो गया। ठीक है। अब देखिए तरीका क्या क्या है। पहला तरीका ये कि भाई आपको नया सेलिंग प्राइस निकालना है, तो छः से भाग होने वाला ऑप्शन आप उठाते हैं, तो एक ऑप्शन तो कट गया, बाकी ऑप्शन बचे आपके सामने। अगर आप एक एक करके उठाते हैं, मान लेते हैं मैं नौ सौ ही उठाता हूँ क्योंकि कैलकुलेशन करनी नौ सौ से आसान है। अगर इसकी वैल्यू नौ सौ होती है तो तीन सौ का फ़ायदा हो जाएगा। ठीक है। और अगर छः की वैल्यू नौ सौ है, इधर साढ़े सात सौ आएगा, तो फ़ायदा कितने का हो जाएगा, डेढ़ सौ का। प्रॉफिट क्या हो गया, डबल हो गया। ये मेरा आंसर हो गया। एक तरीका हो गया आपका ये। दूसरा तरीका, दूसरा तरीका ये है कि भाई अगर आप प्रॉफिट निकालते हैं यहाँ से पहले केस में और दूसरे केस में, आपसे बोला है कि भाई दूसरे केस में जो प्रॉफिट है वो डबल है पहले से। अब इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, आपने इसमें से इसे घटाया तो x आ गया, इसमें से इसे घटाया एक आ गया, एक यूनिट x के बराबर है तो इसका मतलब ये फोर एक्स हो गया। ठीक है, तो फोर एक्स अगर छः सौ आ गया, आपको कितना निकालना है, <clears throat> सिक्स एक्स निकालना है, ये आपका नौ सौ हो गया। तो ये पहला तरीका था आपका, ये दूसरा तरीका हो गया। ठीक है, तीसरा भी तरीका है। अगर आप तीसरे तरीके पे आते हैं तो आप देखते हैं कि भाई पहले फाइव एक्स में बेचा गया, बाद में सिक्स एक्स पे बेचा गया। ठीक है, अब वो बोलता है कि भाई यहाँ जो प्रॉफिट हुआ वो एक है और यहाँ जो प्रॉफिट हुआ वो दो है। इसका मतलब ये हो गया कि भाई एक यूनिट की वैल्यू x के बराबर है, एक यूनिट की वैल्यू x के बराबर है, तो फोर एक्स आ गया सीपी, और फोर एक्स की वैल्यू कितनी निकाली थी हमने, छः सौ निकाली थी। आपको किसकी निकालनी है, सिक्स एक्स की, तो ये आपका नौ सौ आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो एक क्वेश्चन को करने के अलग अलग तरीके हैं। देखिए मैंने इस तरीके से भी बताया आपको, इस तरीके से भी बताया, इस तरीके से भी बताया, तीनों में से आप कोई भी तरीका अडेप्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने ही है। देखिए क्वेश्चन बहुत बेहतरीन है। अगर आप देखते हैं सेलिंग प्राइस किसी वस्तु का ये है, सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस का रेशियो है ये, कॉस्ट प्राइस मार्क प्राइस का रेशियो है ये। सबसे पहले तो कॉस्ट प्राइस सेम करते हैं। कॉस्ट प्राइस अगर आप सेम करते हैं तो ये अट्ठारह हो गया और ये दस हो गया। ठीक है, अब आप ये देखते हैं इफेक्टिव कैश डिस्काउंट आपको बताना है। पच्चीस रुपए की चीज अगर दस रुपए में बेची जा रही है तो पंद्रह रुपए का डिस्काउंट आप दे रहे हैं। पच्चीस पे पंद्रह का डिस्काउंट यानी साठ परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है, ठीक है। पर वो यहाँ पर एक चीज और बोल रहा है, यदि कुल छूट का केवल पिचहत्तर प्रतिशत कैशलेस डिस्काउंट पर लागू होता है, ठीक है, कैश डिस्काउंट बताना आपको जो कि पच्चीस परसेंट हो गया, तो इसका पच्चीस परसेंट कितना हो गया, एक बटा चार यानी पंद्रह परसेंट। ये आपका आंसर हो गया। तो ये रेशियो देख के बेसिकली घबराना नहीं है। देखिए सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस का रेशियो है, कॉस्ट प्राइस मार्क प्राइस का रेशियो है, कॉस्ट प्राइस अट्ठारह है, यहाँ अट्ठारह बनाया, ये दस आ गया। पच्चीस की चीज़ आप दस में बेचते हैं, पंद्रह का डिस्काउंट हो गया जो कि साठ परसेंट हो गया। साठ परसेंट टोटल डिस्काउंट नहीं देगा, इफेक्टिव कैश डिस्काउंट आपको निकालना है। कैश डिस्काउंट कितना है, पच्चीस परसेंट ऑफ टोटल डिस्काउंट, ठीक है, क्योंकि ये कैशलेस डिस्काउंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये, कपिल कोई वस्तु इतने की खरीदता है, प्रॉफिट ऑफ पचास परसेंट पे, पचास परसेंट प्रॉफिट होता है, ठीक है। उसके बाद वह बीस परसेंट हानि पर बेचता है उसे, उसके बाद वह पच्चीस परसेंट फायदे पर बेचता है, ठीक है, और फाइनली उसे वह बत्तीस प्रतिशत हानि पर बेचता है। ये लगातार हैं सारी चीज़ें। अब एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए, माइनस का बीस परसेंट और प्लस का पच्चीस परसेंट ये हमेशा कट जाते हैं, इसका नेट इफेक्ट जीरो होता है। कोई वैल्यू पाँच से चार हुई और फिर चार से फिर पाँच हो गई तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, तो माइनस बीस और प्लस पच्चीस ध्यान रखना है। पचास और बत्तीस का अगर मैं नेट निकालता हूँ, पचास में से बत्तीस गया अट्ठारह आ गया, ठीक है, और आप डिवाइड करके देखते हैं अट्ठारह और सोलह यानी दो परसेंट आ गया। आप देखेंगे दो परसेंट नेट प्रॉफिट हुआ, कितने पे, बाईस पाँच सौ पर। तो ये आप निकालेंगे, ये आपका आंसर आ जाएगा बाईस पाँच सौ का दो परसेंट, ठीक है, जो कि आपका साढ़े चार सौ रुपये आ जाएगा। तो साढ़े चार सौ रुपये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन इसके अंदर नहीं है, पर साढ़े चार सौ रुपये आपका आंसर आएगा। एक और तरीका आप कर सकते हैं, देखिए इसी चीज़ को तो आप ऐसे लिखते हैं, पचास परसेंट मतलब दो से तीन, बीस परसेंट मतलब पाँच से चार, पच्चीस परसेंट मतलब चार से पाँच, ठीक है, बत्तीस परसेंट का मतलब सौ से अड़सठ, सौ से अड़सठ बोले या बीस से सत्रह, बात एक ही है। अब आप ऐसे भी देख सकते हैं, पाँच से पाँच गया, चार से चार गया, चालीस से इक्यावन, ठीक है। एक सेकेंड देख लेते हैं, थर्टी टू परसेंट का डिस्काउंट हो गया, सौ से अड़सठ हो गया, चार सत्रह पच्चीस आ गया, बीस नहीं पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, पचास से इक्यावन, पचास से इक्यावन यानी फ़ायदा कितने का हुआ, दो परसेंट का। तो आप ये फ़ायदा इस तरीके से भी निकाल सकते हैं। तो तरीके मैं अलग अलग सारे बता रहा हूँ आपको, पर आपको डेली रूटीन में फॉलो करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये, तिहत्तर रुपये प्रत्येक के हिसाब से खरीदता है, वह प्रत्येक को दस प्रतिशत ऊपर मार्क करता है और पाँच परसेंट डिस्काउंट देने की कहता है। अच्छा जी, दस और पाँच का अगर आप नेट निकालते हैं तो कितना आ गया, साढ़े चार परसेंट आ गया। अब देखिए क्वेश्चन क्या है, for every eight toys five are sold without discount, यानी पाँच पे तो उतना ही फायदा होगा जितना एमपी पे होता था। एमपी पे कितना फायदा हो रहा है, दस परसेंट का, क्योंकि दस परसेंट ही तो ऊपर मार्क कर रखा है मैंने। बाकी बचे हुए तीन पर वो डिस्काउंट देता है, ठीक है, क्योंकि आठ में से पाँच यहाँ आ गए, तीन बचे, पाँच परसेंट डिस्काउंट देता है दस परसेंट बढ़ाने के बाद, इसलिए मैंने नेट निकाला यहाँ साढ़े चार परसेंट आ गया, ठीक है। और ये आपको निकालना है, ठीक है, तो आपको ये निकालना है गेन परसेंट नेट कितना होगा, ठीक है। अगर सॉल्व करते हैं, दस पंजे पचास और ये कितना हो गया साढ़े तेरह, पचास और साढ़े तेरह यानी साढ़े तिरसठ बटे आठ आ गया। ये आपकी एक्स की वैल्यू हो गई, ठीक है, ये आपकी एक्स की वैल्यू हो जाएगी। एक बार डाटा मैं चेक कर लेता हूँ इसका, हाँ यही है, ठीक है। अगर मैं सॉल्व करता हूँ इसे और दो से गुणा करता हूँ तो ये आ गया आपका एक सौ सत्ताईस बटे सोलह, आठ के बिल्कुल करीब। ये देखिए आठ के बिल्कुल करीब दिख रहा है, सात और पंद्रह बटे सोलह, अगर ये सोलह बटे सोलह हो गया ना तो ये आठ हो जाएगा, तो आठ के बिल्कुल करीब सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस होता है, तो बी ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे, ये आपका next question, selling price A B C का वन टू थ्री में है, प्रॉफिट परसेंट मैं पंद्रह के, ट्वेंटी के और बारह के ले लेता हूँ। कॉस्ट प्राइस इसका दो सौ रुपये है, इसका थ्री एक्स, इसका फाइव एक्स, ठीक है। सबसे पहली बात देखिए, ये तीन है, ये पाँच है, इस पे वन प्लस ट्वेंटी के अगर मैं करता हूँ और वन प्लस बारह के मैं करता हूँ तो सेलिंग प्राइस आना चाहिए। सेलिंग प्राइस का अनुपात कितना आ गया इन दोनों का, दो अनुपात तीन, ठीक है, ये आ गया। दो अनुपात तीन का मतलब हो गया दस अनुपात नौ। ठीक है, अब इसको आप सॉल्व करते हैं। अगर मैं इसमें से ये घटाता हूँ, आठ के आ गया, आठ के एक यूनिट के बराबर आ गया। ठीक है, तो दस यूनिट कितना हो गया, अस्सी के के बराबर। अस्सी के ये आएगा तो मतलब सिक्सटी के ये आएगा। सिक्सटी के की वैल्यू वन आ गई। ठीक है, सिक्सटी के की वैल्यू अगर वन आ गई तो आप कहेंगे के की वैल्यू वन बाई सिक्सटी हो गई। अब के की वैल्यू वन बाई सिक्सटी अगर है, बहुत ध्यान से समझिएगा, तो ये वाली वैल्यूज आपकी वन बाई सिक्सटी का मतलब हो गया one by four, one by three, और ये कितना हो गया वन बाई फाइव। ठीक है, चार की चीज थी, चार की वैल्यू अगर दो सौ है, एक का फायदा हो गया यानी पचास रुपये। ठीक है, ढाई सौ में बेची गई। अगर ये ढाई सौ है तो ये पाँच सौ और ये साढ़े सात सौ। ठीक है, अब आप देखते हैं एक तिहाई। ठीक है, ये ढाई सौ था, ये पाँच सौ हो गया, साढ़े सात सौ हो गया। तीन अगर सीपी था, एक का फायदा चार में बेचा गया, चार की वैल्यू अगर पाँच सौ है, ठीक है, चार की पाँच सौ हो गई, एक की एक सौ पच्चीस हो गई, एक सौ पच्चीस का फायदा और बेची खरीदी कितने की, तीन सौ पिचहत्तर की, तीन सौ पिचहत्तर की खरीदी होगी। ठीक है, अगर ये तीन सौ पिचहत्तर है, ठीक है, ये तीन की वैल्यू अगर तीन सौ पिचहत्तर है, तीन और पाँच का अनुपात है, एक सौ पच्चीस पंजे छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस की चीज़ है, एक सौ पच्चीस का फ़ायदा। ठीक है, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन हो गया पर कोई दिक्कत नहीं है, करके जाते हैं, क्या दिक्कत है। नेट ओवरऑल प्रॉफिट परसेंट आपको बताना है। ये देखिए चार सौ, हज़ार और बारह सौ, बारह सौ रुपये की चीज़ पर फ़ायदा कितना हो रहा है, ढाई सौ और तीन सौ, तो यानी एक बटा चार हो गया, जो कि आपका पच्चीस परसेंट हो गया। ये आपका आंसर आ गया, तो हम बोलेंगे बी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन थोड़ा सा दिखने में बड़ा ज़रूर है, पर देखिए करके जाइए, कुछ पता नहीं है किस पे हो सकता है बीच में कोई टुकड़ा आ जाए इसका क्वेश्चन। आइए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। किसी वस्तु का विक्रय मूल्य अंकित मूल्य से पिचहत्तर प्रतिशत कम है और कॉस्ट प्राइस से पाँच गुना है। आइए देख लेते हैं, S P mark price cost price पिचहत्तर परसेंट कम है, अगर ये सौ है तो ये पच्चीस है, ये पच्चीस हो गया तो ये पाँच हो गया, क्योंकि इससे पाँच गुना है। तो percentage discount offered, discount offer कितना हो गया, पिचहत्तर परसेंट।
Is what percent of percentage profit obtained. Profit कितना मिल रहा है यहाँ पर? 20 का मिल रहा है, ठीक है, यानी ये कितना हो गया, पाँच रुपए की चीज़ पे 20 का फायदा हो रहा है अगर, तो 400% हो गया। तो अगर आप डिवाइड करते हैं 18.75, ये आपका आंसर हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, देखिए इस तरीके का क्वेश्चन तो डेफिनेट मिल जाएगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये आपके सामने। एक दुकानदार बेडशीट बेचता है 320 रुपए की, ठीक है, और प्रॉफिट कमाता है 18% का। यदि वह एक बेडशीट फ्री देता है 4 बेडशीट खरीदने पर, ठीक है, सुनील को 7 बेडशीट चाहिए और पीयूष को 8 बेडशीट चाहिए। How much will they save if they purchase the bedsheet together rather than separately. दो केस बनेंगे देखिए, अगर वो सेपरेटली खरीदते हैं और वो साथ साथ खरीदते हैं, ठीक है। अगर वो सेपरेटली खरीदते हैं, आपको एक बात पता है, 4 पे 1 फ्री है, तो एक हो गई सुनील की बात, एक हो गई पीयूष की बात, ठीक है। 4 पे 1 फ्री है, 4 की जगह 5 मिलेंगी, ठीक है, और दूसरी कितनी चाहिए, 3 चाहिए, 3 पे तो 3 की जगह तो 3 ही मिलेंगी, ठीक है। तो आप देख सकते हैं 3 की जगह 3 नहीं, इसे 7 चाहिए, 7 चाहिए, इसका मतलब हो गया 2 की जगह 2, यानी 6 का सीपी तो इसे देना ही पड़ेगा। अब बात करते हैं इसकी, 8 चाहिए इसे, 4 की जगह 5, 3 की जगह 3, तो 7 की जगह 8 मिल जाएंगे, ठीक है। इस बात का मतलब ये हुआ कि इसे 6 का सीपी देना पड़ेगा, इसे 7 का सीपी देना पड़ेगा, तब जाके इनकी रिक्वायरमेंट पूरी होंगी। यानी टोटल सीपी यहाँ कितना आ गया, 13 यूनिट का, ठीक है, 6 और 7, इतने के पैसे तो उन्हें देने ही पड़ेंगे, ठीक है। अब साथ साथ की अगर बात करें, अगर वो साथ साथ खरीदते हैं, ठीक है, साथ साथ खरीदने का मतलब है अगर पंद्रह, पंद्रह उन्हें चाहिए, तो आप देखते हैं कि भाई 4 की जगह 5, फिर 4 की जगह 5, फिर 4 की जगह 5, तो 12 के पैसे अगर वो देते हैं तो 15 उनके पास आ जाएंगे। तो यहीं पर ही आपको दिख जाता है कि भाई एकता में बल क्यों है, यूनिटी है स्ट्रेंथ, तो मिलके खरीदा तो फायदा हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर सीपी कितना पड़ेगा इसको, 12 यूनिट का पड़ेगा, यानी 12 यूनिट यहाँ पे करना पड़ेगा या 13 यूनिट करना पड़ेगा। तो एक के सीपी के बराबर उसे फायदा हुआ, ठीक है। तो एक के सीपी बच जाएगा, एक का सीपी कितना है, सीपी यानी इसका सेलिंग प्राइस वो है 320, तो 320 रुपये आपका आंसर हो जाएगा। बहुत शानदार क्वेश्चन, ठीक है, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है, पेपर में मिल सकता है, प्रैक्टिकल लाइफ से है बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये आपके सामने। एक व्यक्ति किसी वस्तु को 10% छूट पर खरीदता है लिस्ट प्राइस पर, वह उसे इस तरीके से अंकित करना चाहता है कि 20% की छूट देने के बाद वो 30% का फायदा सेलिंग प्राइस पे कमा सके। सेलिंग प्राइस पे 30% का फायदा, यानी ये सेलिंग प्राइस अगर है तो ये प्रॉफिट हो गया, तो कॉस्ट प्राइस कितना हो गया, 7 हो गया, ठीक है। अगर मैं एमपी और सीपी का रेशियो निकालता हूँ, हमें पता है 100 प्लस प्रॉफिट या फिर 1 प्लस थ्री बाई सेवन, ठीक है, प्रॉफिट थ्री बाई सेवन का है, 100 माइनस डिस्काउंट, 1 माइनस डिस्काउंट वो कितना दे रहा है, 20% का। तो इसे सॉल्व करते हैं, दस बटा सात, चार बटा पाँच, ये 2 हो गया, ये 5 हो गया, 25 और ये 14 हो गया, twenty five is to fourteen ये आ गया, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, एमपी और सीपी 25 14। पहले केस में ये बोल रहा है जो लिस्ट प्राइस है उसका 90% ही है, तो अगर मैं इसे इंटू 9 ले लूं तो ये इंटू 10 आ जाएगा, ठीक है, और इसको भी इंटू 9 करना पड़ेगा, तो ये आ गया कितना, 225 रुपये, ठीक है। How much percent above the list price, तो लिस्ट प्राइस से कितना ऊपर मार्क करेगा, ये आ गया 140 रुपये, तो कितना ऊपर मार्क करेगा, 85 रुपये, चौदह छिक चौरासी होता है, लगभग 60% के करीब। तो ए ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। बहुत शानदार क्वेश्चन, दिमाग पूरी तरीके से ना खुल जाए तो बात है, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन आपका दिमाग खोलने के लिए आ रहे हैं, लगातार प्रैक्टिस करते रहिए। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, मार्कअप प्राइस और सेलिंग प्राइस, एक बार देख लेता हूं मैं।
Markup price, selling price, discount और कॉस्ट प्राइस। चलिए आइए देख लेते हैं। मार्कअप, देखिए अब एक चीज अगर आप ध्यान से समझें, जो मार्क प्राइस होता है वो भी आपका दो तरीके से आ सकता है। कॉस्ट प्राइस में अगर आप मार्क अप ऐड कर देते हैं, कितना ऊपर अंकित किया, ठीक है, या सेलिंग प्राइस में से आप डिस्काउंट घटा देते हैं, ठीक है, तो मार्क प्राइस इस तरीके से सेम आ सकता है। आप देखते हैं यहाँ पर मार्कअप और सेलिंग प्राइस का रेशियो है तीन आठ और डिस्काउंट और सीपी का रेशियो है एक चार, ठीक है। अब बहुत ध्यान से अगर आप देखते हैं, इसका योग और इसका अंतर बराबर होगा, सेलिंग प्राइस माइनस मार्कअप और सीपी प्लस डिस्काउंट, इसका योग इसका अंतर, इसका योग कितना है पाँच है, इसका अंतर कितना है पाँच है, ठीक है। तो इसका योग पाँच, इसका अंतर पाँच, आपको प्रॉफिट परसेंट निकालना है, ठीक है। तो इसका मतलब ये वैल्यू आपकी एग्जैक्ट वैल्यू आ गई। एक बार दोबारा से देख लेते हैं, इसका योग और इसका अंतर, एक सेकंड रुक जाइए, सेलिंग प्राइस एक बार चेक कर लेते हैं, कॉस्ट प्राइस और डिस्काउंट और सेलिंग प्राइस और मार्कअप तीन आठ, एक सेकंड चेक कर लेता हूँ जरा, चार एक, अच्छा ये गलत हो गया ना, रुक जाइए, सेलिंग प्राइस प्लस डिस्काउंट आएगा ना यहाँ पर, ठीक है। यानी जो सेलिंग प्राइस था, मार्क प्राइस पे डिस्काउंट होने के बाद ही तो सेलिंग प्राइस आया, सेलिंग प्राइस में डिस्काउंट जोड़ेंगे तब मार्कअप आएगा, मार्क प्राइस आएगा। आ जाते हैं अब, तो S P minus markup, C P minus discount, ठीक है। तो सी पी माइनस डिस्काउंट कितना हो गया, तीन यूनिट हो गया, और एस पी माइनस मार्कअप हो गया पाँच यूनिट। तो इसे आप तीन से गुणा करेंगे, इसे आप पाँच से गुणा करेंगे, इसे पाँच से गुणा करते हैं तो सीपी कितना आ गया, बीस आ गया, इसे तीन से गुणा करते हैं तो ये कितना आ गया, चौबीस आ गया। तो फ़ायदा कितने का हो गया, चार का फ़ायदा हो गया, कितने पे हुआ, बीस पे फ़ायदा हुआ। तो आप देख सकते हैं बीस परसेंट आपका आंसर हो जाएगा, ए ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ साइन की गड़बड़ हो गई थी, करेक्ट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
एक व्यक्ति 25% फायदे पर बेचता है, यानी चार की जगह पाँच रुपये, ठीक है, और 25 की जगह 22, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया कि 20 की जगह 22 रुपये, यानी 10% का फायदा वो लेता है। अब आप चाहते हैं कोई फायदा नुकसान ना हो तो उसे 10% कम देना पड़ेगा। 10% कम यानी एक मीटर में 10% निकालेंगे, ठीक है, तो ये आपका 10 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो 10 सेंटीमीटर जब वो कम बेचेगा तब उसे कोई फ़ायदा या हानि नहीं होगा, ठीक है। तो 10% का उसे फ़ायदा हो रहा था, अगर 10% वो कम देता है तो कोई उसे फ़ायदा या हानि नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके ये, 35% छूट देने के बाद 25% का फ़ायदा होता है, यदि वो 15% इतनी छूट देता तो इतना हानि होता। एमपी और सीपी 125 और 65, ठीक है, काटता हूं मैं 5 से, ये 13, ये 25। सीपी और एसपी का रेशियो भी आपको दे रखा है, जो कि आपका 15% लॉस हो गया, ठीक है। 15% लॉस का मतलब हो गया कि अगर ये 20 था तो ये 17 हो गया। तो पहले तो हम सीपी सेम बनाते हैं, इंटू ट्वेंटी करके, इंटू ट्वेंटी करते हैं अगर, तो सीपी आ गया आपका 260, इंटू ट्वेंटी करते हैं तो 500 आ गया। इसके लिए इंटू थर्टीन करना पड़ेगा, 13 से गुणा करते हैं, 17 दाम 170, 17 तीन इक्यावन, 221 यूनिट। अब आप देखते हैं यहाँ पर, यहाँ पर वो क्या कह रहा है कि if the trader had given a discount of 558, 229 unit की वैल्यू 558 है, और आपको क्या निकालना है, फाइंड द मार्क प्राइस, यानी 500 की वैल्यू। 500 की वैल्यू सिंपल आ जाएगी आपकी, 1000 आ जाएगी, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आइए देख लेते हैं, एक क्वेश्चन और है तो चलिए, और क्वेश्चन तो नहीं है। तो ये थी आपके आज की क्लास, आज का सेशन। तो हमने कोशिश करी और भी ज़्यादा डेप्थ में जाने की profit and loss में, जितना ssc पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है वो सारा कंटेंट हम दे रहे हैं आपको, ठीक है। अपडेटेड है पूरा, यानी ऐसे क्वेश्चन आपको हो सकता है इसी साल मिल जाए या अगले साल मिले, पर हमारी ड्यूटी ये है कि भाई जितना हो सकता है ना आपके पास वो मटेरियल अवेलेबल हो। किसी बच्चे की इच्छा अगर टॉप रैंक में आने की है तो वो रैंक का सपना उसका अधूरा ना रह जाए कंटेंट की वजह से, तो वो सारी जिम्मेदारी हमारी है। आप बस लगातार पढ़ते रहिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय।